Hello viewers, Chandigarh government college में बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज़ के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन होने वाला है। इस एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या रहने वाला है, कितने क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, क्या सिलेबस है, negative marking होगी या नहीं होगी, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में कवर करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मीडियम की। तो मीडियम की अगर हम बात करें तो इंग्लिश मीडियम में पूरा का पूरा आपका क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा, हिंदी मीडियम में क्वेश्चंस नहीं होंगे। नेक्स्ट, टोटल क्वेश्चंस कितने होंगे? हंड्रेड एम सी क्यूज़ क्वेश्चंस होंगे और हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और मैक्सिमम मार्क्स कितने हो गए, इस तरह से हम कह सकते हैं टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स का पेपर होने वाला है। और सबसे मेन बात, आपको negative marking नहीं है। अब तो आपके कान खड़े हो गए होंगे, चलो यार negative marking कम से कम नहीं है। उसके बाद देखिए आपका जो ड्यूरेशन है पूरा वो दो घंटे का है। तो दो घंटे में आपको इन सौ क्वेश्चंस को करना है। दो घंटे की बात करें यानी कि वन ट्वेंटी मिनट्स और एक सौ बीस मिनट का मतलब टोटल क्वेश्चन सौ है, तो लगभग एक मिनट और कुछ सेकंड का टाइम है आपके पास एक क्वेश्चन के लिए। उसके बाद देखिए क्वालिफाइंग मार्क्स कितने आने चाहिए आपके। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 45 परसेंट से कम नहीं होने चाहिए, यानी कि आपके मार्क्स 100 में से 45 या 45 से ऊपर होने चाहिए। एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 40 या 40 से ऊपर मार्क्स आपके होने चाहिए। बात करते हैं सिलेबस की। तो सिलेबस में अगर आपका प्लस टू मेडिकल ग्रुप है, यानी कि आपने प्लस टू मेडिकल से पास किया है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ी हुई है, तो आपका जो सिलेबस रहने वाला है वो प्लस टू लेवल का, यानी कि ट्वेल्थ लेवल का, जो भी आपने बोर्ड में देखा है, C B S E board, I C S E या फिर A I S S C E board में ट्वेल्थ लेवल का जो सिलेबस होता है वो आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। और बात करें कितने क्वेश्चंस होंगे किस पार्ट से, तो बायोलॉजी की बात करें तो 50 क्वेश्चंस, फिजिक्स की बात करें 25 क्वेश्चंस, केमिस्ट्री में 25 क्वेश्चंस। ऐसे ही जो स्टूडेंट्स, जो candidates plus two vocational stream या फिर डिप्लोमा किया हुआ है किसी भी एक पर्टिकुलर चीज़ में, तो जैसे एग्जांपल मान लेते हैं आपने डिप्लोमा किया हुआ है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में, तो आपसे उस लेवल का पेपर आएगा जो आपने अभी तक पढ़ा हुआ है, या फिर आपने वोकेशनल स्ट्रीम किया हुआ है प्लस टू में, तो जो भी वोकेशनल स्ट्रीम जिस भी कोर्स में आपने किया हुआ है प्लस टू का जो लेवल है उसी में से आपका एग्ज़ाम बनेगा, उसी लेवल का। तो आप देख सकते हैं कि बीएससी मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में एनाटॉमी और फिजियोलॉजी से 30 क्वेश्चंस, बायोलॉजी और केमिस्ट्री से 35 क्वेश्चंस और लैब टेक्निक्स में से 35 क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि अलग-अलग बीएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी एक्सरे की बात करें, एनाटॉमी और फिजियोलॉजी से 30 questions, radiation, physics and biology से 35 क्वेश्चंस, बी ऑप्टोम में से कितने क्वेश्चंस आएँगे ये आप देख सकते हैं। तो ये मैं कहाँ से आपको बता रहा हूँ, ये इसका प्रोस्पेक्टस है जो कि आज ही रिलीज़ हुआ है। तो आप इस प्रोस्पेक्टस को खुद भी डाउनलोड करके और एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी पढ़ सकते हैं इसमें से, और प्रोस्पेक्टस कहाँ से और कैसे डाउनलोड करना है उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।